जय श्री राम भाइयों। तो भाइयों स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Gourav Fitness। तो भाई आज हम बात करेंगे कि हमें अपनी मसल ग्रोथ के लिए कितने रेप तक अपना वर्कआउट करना चाहिए, कि हमारे लिए कितने रेप सबसे सही होते हैं हमारी मसल ग्रोथ के लिए। तो भाई आपको ना देखिए मसल ग्रोथ के लिए सबसे पहले समझना होगा हाइपरट्रॉफी को। तो उसके लिए मैंने छोटा सा आपके लिए ड्रॉ किया है। देखिए ये हमारे सबसे ऊपर है सेल। अगर हमारी सेल अपने साइज को इंक्रीज करती है उसे हम हाइपरट्रॉफी कहते हैं, अगर अपने नंबर को इंक्रीज करती है तो उसे हम हाइपरप्लाज्मिक कहते हैं। तो इन चीजों को ना आपको समझना बहुत जरूरी है। देखिए आपको इस वीडियो के अंदर मैं ये बताऊंगा कि आपको हाइपरट्रॉफी के लिए क्या वर्कआउट करना है, कितने वॉल्यूम पे करना है, कितनी इंटेंसिटी से करना है और आपको क्या डाइट लेनी है। उससे पहले आपको हाइपरट्रॉफी को समझना होगा कि हाइपरट्रॉफी होती क्या है। देखिए भाई हाइपरट्रॉफी ना दो टाइप की होती है। फर्स्ट होती है हमारी मायोफाइब्रल और सेकंड होती है हमारी सैक्रोप्लाज्मिक। देखिए आप एक नॉर्मल जनरली सोचें, आपकी मसल सेल्स है तो सेल्स के अंदर देखिए एक तो आपके ग्लाइकोजन होता है जो जिससे आपकी सेल का साइज बढ़ता है, दूसरा आपके फाइबर होते हैं, जैसे फाइबर अपनी थिकनेस और अपनी मोटाई बढ़ाते हैं तो उससे भी हमारा सेल का साइज बढ़ता है। तो यही हमारी हाइपरट्रॉफी है और हाइपरट्रॉफी हमारी मसल बिल्डिंग के लिए बहुत जरूरी है। मैं नहीं कह रहा कि आप इतना टेक्निकली समझें, लेकिन आपको बेसिक बेसिक समझना बहुत जरूरी है, तभी आप अपनी बॉडी को अंडरस्टैंड कर पाएंगे, समझ पाएंगे और आप अपने मसल साइज को आसानी से गेन कर पाएंगे। देखिए आपने बहुत सारे वेट लिफ्टरों को देखा होगा जो बहुत ज्यादा वेट उठाते हैं, लेकिन उनका फिर भी मसल का साइज बहुत छोटा होता है। तो भाई उनकी जो ट्रेनिंग होती है उनकी स्ट्रेंथ के हिसाब से होती है, वो हाइपरट्रॉफी के लिए वो ट्रेनिंग नहीं करते। और आपने कुछ ऐसे भी लोग देखे होंगे जो बहुत हाई रेप पे एक्सरसाइज करते हैं, बहुत लाइट वेट से, ना उनकी मसल ग्रो कर पाती है, वो बस अपना टाइम वेस्ट करते हैं। तो आपको अपना एक बिल्कुल एक्यूरेट रेपिटेशन करने बहुत जरूरी है, जब ही आपका मसल का साइज इंक्रीज होगा। तो आज हम इस वीडियो में उसी चीज को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि हमें कितने वॉल्यूम पे अपने वर्कआउट को, अपने वीकली ट्रेंड का मसल को ट्रेंड करना है। तो भाई सबसे पहले बात करते हैं वॉल्यूम की। देखिए वॉल्यूम में आपको अपने मसल को कम से कम एक मसल के लिए आपको 15 से 16 सेट करने हैं और वीक में आपको 2 बार मसल को ट्रेंड करना है। यही आपके मसल का एक्यूरेट वॉल्यूम होगा। इससे ज्यादा करोगे तो आपकी मसल ओवर ट्रेंड होगी, इससे कम करोगे तो आपकी मसल प्रॉपर ट्रेंड नहीं हो पाएगी। कम से कम 15 से 16 आपके सेट और दो से दो कम मिनिमम 2 बार आपको मसल को वीक में ट्रेंड करना है। अब बात करते हैं इंटेंसिटी की, कि इंटेंसिटी आपका रेस्ट क्या होगा। देखिए सेट के बीच में आपका रेस्ट 30 से 60 सेकंड के बीच में होगा, उससे ज्यादा रेस्ट आपको नहीं करना। अगर आपको हाइपरट्रॉफी के लिए जाना है तो आपका जो रेस्ट है वो 30 सेकंड से 60 सेकंड के बीच में होगा।
अब बात करते हैं कि अपने प्रोटीन की, हमें कितना प्रोटीन लेना है कि हमारे मसल रिकवर हो पाए और हमारी बॉडी हाइपरट्रॉफी का मैक्सिमम बेनिफिट उठा पाए। तो उसके लिए हमारा प्रोटीन इंटेक 1.5 ग्राम हमारे पर केजी वेट के हिसाब से होगा, उससे ज़्यादा हमें प्रोटीन नहीं लेना। हमें अपना मेनली फोकस करना अपने ग्लाइकोजन लेवल पे, क्योंकि हमारे जो सेल्स का साइज है हमारे ग्लाइकोजन फुल करते हैं, तो हमें ग्लाइकोजन के लिए अपने कार्बोहाइड्रेट इंटेक को बढ़ाना होगा और प्रोटीन को हमें मॉडरेट अमाउंट में लेना होगा। और देखिए इस वीडियो के माध्यम से मैं आपके कुछ मिथ्स होते हैं जो एक्सरसाइज में होते हैं कि जैसे हमारा स्क्वाट्स हुआ कि बहुत भाई समझते हैं कि स्क्वाट के बिना हमारी मसल बिल्ड नहीं हो सकती, तो भाई ऐसा कुछ नहीं है। स्क्वाट सिर्फ हमारी स्ट्रेंथ बिल्डअप के लिए अच्छी एक्सरसाइज है, हमारी हाइपरट्रॉफी के लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। अगर आप बारबेल से या अपना फ्री स्क्वाट कर रहे हो तो सबसे बढ़िया स्क्वाट जो आपके हाइपरट्रॉफी के लिए है वो आपके है स्मिथ प्रेस पे, स्मिथ मशीन पे आपको स्क्वाट लगानी है, जिससे आपका मसल माइंड कनेक्शन बिल्कुल प्रॉपर तरीके से हो पाए। देखिए सेकंड एक्सरसाइज है जो लोगों को सबसे ज्यादा कंफ्यूज करती है वो है हमारी बारबेल बेंट ओवर रोइंग। देखिए बहुत भाई समझते हैं कि बारबेल बेंट ओवर रोइंग पुराने जमाने के बॉडी बिल्डर करते थे, उनकी बॉडी इस तरीके से होती, तो भाई उनकी बॉडी उससे नहीं बनी, उन्होंने उसके साथ और एक्सरसाइज भी की है। वो देखिए इतनी अच्छी एक्सरसाइज नहीं है आपकी हाइपरट्रॉफी के लिए। हाइपरट्रॉफी के लिए आप सीटेड रोइंग करें या फिर इंक्लाइन बेंच पे अपना डंबल रोइंग करें, वो आपकी हाइपरट्रॉफी के लिए बारबेल रोइंग से ज्यादा बढ़िया एक्सरसाइज है। और देखिए बहुत भाई एक एक्सरसाइज होती है हमारी bench press, barbell bench press सभी को पता है, तो भाई उसमें भी सबसे ज्यादा कंफ्यूज की बारबेल बेंच प्रेस पे पे ज्यादा वजन नहीं उठेगा तो हमारी मसल बिल्ड होगी नहीं, तो भाई ऐसा कुछ नहीं है, थोड़ा एडवांस बने। अभी 2023 चल रहा है तो पुराने जमाने की चीज़ों को छोड़ दें। देखिए बारबेल रोइंग स्ट्रेंथ बिल्डअप के लिए अच्छी एक्सरसाइज है, लेकिन हाइपरट्रॉफी के लिए नहीं है। हाइपरट्रॉफी के लिए आपकी pec deck fly, cross cable fly, pushup, आपके पैरेलल बार डिप्स ज़्यादा बेटर है आपकी बेंच प्रेस से। अगर आपके बेंच प्रेस पे ज़्यादा वेट नहीं उठ रहा, टेंशन मत लो और एक्सरसाइज करो, उनसे भी आपकी बॉडी बन जाएगी और उससे ज़्यादा बढ़िया बनेगी आपकी बॉडी। तो भाई अपनी नेक्स्ट एक्सरसाइज की बात करते हैं हम अपना ओवरहेड शोल्डर प्रेस। देखिए या तो वो डंबल से हो या बारबेल से हो, तो आप अगर उनको प्रॉपर ढंग से नहीं कर पाते क्योंकि आपके शोल्डर में उतनी मोबिलिटी नहीं है, तो आप ज़्यादा टेंशन ना ले, स्मिथ प्रेस पे करें, वो भी आपके लिए उतनी इफेक्टिव होगी और उससे ज़्यादा इफेक्टिव होगी, क्योंकि माइंड मसल कनेक्शन हमारा बहुत ज़रूरी है। अगर हम हाइपरट्रॉफी और मसल बिल्डिंग की बात करते हैं तो आपको वो दूसरों को फॉलो नहीं करना, अपने बॉडी को समझें, अपने बॉडी के अकॉर्डिंग वर्कआउट करें। देखिए मेनली चीज़ होती है हमारी हाइपरट्रॉफी, उसका मैंने आपको बता दिया। रेस्ट को 60 सेकंड से कम रखें। दूसरा हाई वॉल्यूम पे ट्रेनिंग करें, मतलब 15 से 16 सेट करें, वीक में 2 बार करें, और अपना प्रोटीन मॉडरेट रखें और कार्बोहाइड्रेट अपने हाई अमाउंट में लें, जिससे आपके ग्लाइकोजन फुल रहे आपकी सेल्स के अंदर। यही मसल बिल्डिंग का फॉर्मूला है, इसके सिवा कोई फॉर्मूला नहीं है। अगर आपको कोई कुछ और बता रहा है ना तो वो आपको पागल बना रहा है। मसल बिल्ड हमारी सिर्फ हाइपरट्रॉफी से ही हो सकती है।
तो भाई आपको ना एक छोटी सी चीज और समझाना चाहूंगा। देखिए अगर आपको ज्यादा नहीं समझना, आपको खाली ये है कि हमें बस अपना बेसिक बेसिक है, तो वो चीज आपको मैं समझा चुका हूं। लेकिन जिन भाइयों को लगता है कि थोड़ा और टेक्निकली समझना, तो उन भाइयों के लिए लाइन है, तो सुनना एक मिनट के लिए। मान लीजिए आपका कोई सेल्स है, उसके अंदर फाइबर है, आपने वर्कआउट किया तो वो फाइबर के अंदर मैकेनिकल टीयर होते हैं कि वो फाइबर बीच ऐसे नहीं टूटेगा फाइबर की आपका ऐसे फाइबर है वो बिल्कुल टूट जाएगा, उसके अंदर बीच बीच में से टीयर होंगे। जैसे मान लो ये फाइबर है तो इसमें यहाँ टीयर हो गया, यहाँ टीयर हो गया, यहाँ पे हो गया, पूरा फाइबर नहीं टूटता कभी भी एक्सरसाइज में। तो वो टीयर जैसे ही हमारी सेल्स क्या होती है वो टीयर को रिपेयर करेगी। रिपेयर के लिए हमारे प्रोटीन, ग्लाइकोजन, हमें इन चीज़ों की नीड होगी। तो वो जैसे ही टीयर फुल होगा तो मसल सेल्स हमारी ऑटोमेटिक अपना साइज गेन करेगी। तो हमारा मैकेनिकल टीयर होना भी हमारी मसल ग्रोथ के लिए बहुत जरूरी है, और वो मैकेनिकल टीयर हमारे रेसिस्टेंस ट्रेनिंग से होता है, जो हमारे प्रॉपर अमाउंट का वेट होना चाहिए और प्रॉपर अमाउंट में हमारे रेपिटेशन होना चाहिए। अगर आप वे-, वेट रेपिटेशन ऊपर नीचे रखोगे तो वो मैकेनिकल टीयर कभी होंगे ही नहीं, ना आपकी सेल कभी ग्रोथ करे। तो भाई आपको एक जल्दी से रिमाइंड करा देता हूँ चीज। देखिए आप सबसे मसल ग्रोथ के लिए सबसे जरूरी हाइपरट्रॉफी, हाइपरट्रॉफी के लिए आपके एक्यूरेट रेप रेंज होगी 12 से 15 रेपिटेशन, और आपका हाई वॉल्यूम पे ट्रेनिंग होगी। आपको वीक में 2 बार मसल को ट्रेन करना है। इंटेंसिटी आपका 60 सेकंड से कम रेस्ट रहेगा सेट के बीच में। प्रोटीन आपका 1.5 ग्राम रहेगा पर केजी वेट, और कार्बोहाइड्रेट आपका थोड़ा हाई अमाउंट में रहेगा। तो यही बात आपको कहनी है कि आप हाइपरट्रॉफी पे ध्यान दें जिससे आपकी मसल ग्रोथ हो। तो अपने वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। जय श्री राम।